श्री खरतरगच्छ सहस्राब्दी महोत्सव समिति में आदरणीय परम पूज्य खरतर गच्छाचार्य श्री जिन पीयू सागर सूरीश्वर जी, मुनि श्रेष्ठ श्री सम्यक रत्न सागर जी, आदरणीय श्री ललित कुमार नाहटा जी संयोजक समिति, माननीय श्री महेंद्र जी गढ़िया कार्यकारी सदस्य उज्जैन, माननीय श्री भीखा भाई बारिया जी विधायक पालीताना, आदरणीय श्री नरेंद्र पारख जी अध्यक्ष ऋषभ जिनेश्वर पेढ़ी, आदरणीय Shri B L Sonal ji post master general, माननीय श्री सुपारस गोलछा जी महामंत्री समिति, सम्मानित आदरणीय सभी साधुजन sadhvi वृंद, महानुभाव मेहमानों, देवी और सज्जनों, प्रशासन के अधिकारी आदरणीय डीएम महोदय, डीडीओ महोदय, एसपी महोदय, आप सभी को इस खरतरगच्छ सहस्राब्दी अवसर पर मैं हार्दिक वंदन और अभिवादन करता हूं। आज मुझे आपके बीच में आकर अपार सौभाग्य की प्राप्ति हो रही है। खरतरगच्छ सहस्राब्दी एक हजार साल का समय छोटा नहीं होता। कोई संप्रदाय धर्म इतना जीवन का लंबा काल तय करता हुआ अपने मूल सिद्धांतों के अनुसार जीवन जीता हुआ लोग और समाज को नई प्रेरणा देता आया है। निस्संदेह ये आज संपूर्ण भारतवर्ष नहीं विश्व के लोगों के लिए गर्व और सौभाग्य की बात है।
जैन धर्म भारत का प्राचीन धर्म है। हमारे 24 तीर्थंकर जिन्होंने समय समय पर मानव समाज की गरिमा गौरव को बढ़ाते हुए लोगों का मार्ग प्रशस्त किया है, जीवन जीने का दर्शन दिया, ऐसे सभी आचार्यों को भी मैं प्रणाम और नमन करता हूं। आज के इस भौतिकवाद के युग में जब हम बहुत तनाव से गुजर रहे हैं, बहुत आपाधापी का युग है, ऐसे समय में जीवन के वो मूलभूत सिद्धांत और दर्शन जो जैन समाज ने दिए हैं वो कभी भी पुराने हो ही नहीं सकते। जीवन में सदैव वो प्रासंगिक ही बने रहेंगे। जैन दर्शन, भगवान महावीर स्वामी का चिंतन, जिसने मानव जीवन को बहुत सरस और सरल बनाने का प्रयास किया, हमारी प्राचीन सांस्कृतिक विरासत, हमारी वास्तुकला, हमारा साहित्य, कला और संस्कृति, इन सब को समय समय पर नवजीवन देने का और समाज को उसको साथ जोड़ने का काम हमारे सभी पूर्व आचार्यों ने किया है। भाई और बहनों, मैं नमन करता हूं इन साध्वियों को, इन साधुओं को कि जिन्होंने नफासत और नजाकत को ठोकर मार करके कठोरता और संघर्ष का जीवन यापन करते हुए इस धार्मिक विरासत को बचाने के लिए ये चाहते तो आप और मेरी तरह घर बसा लेते, दो चार बच्चे पैदा कर लेते और दुनियादारी में उलझ करके और यूं ही विदाई ले लेते। किसी उर्दू के शायर ने लिखा है, क्या कहें अहबाब हमारे कार्य नुमाया कर गए। ध्यान करेंगे, क्या कहें अहबाब हमारे कार्य नुमाया कर गए, बीए किया नौकर हुए, पेंशन ली और मर गए।
ऐसा जीवन हम जीते हैं। एक ये लोग हैं जिन्होंने अपने जीवन को तपस्या से कुंदन बनाया है, जिन्होंने अपने परिश्रम से, विद्या से अपने आप को परिपूर्ण बनाया है और अपने जीवन को नैतिकता में ढाल करके समस्त मानवता को जीने का संदेश दिया है। जैन दर्शन मूल उन सिद्धांतों पर टिका जो भारत की संस्कृति के प्राण रहे हैं। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, ये वो मूल सिद्धांत हैं जिनको सार्वभौम महासिद्धांत कहा जाता है। जाति, देश, काल, समयावच्छिन्ना सार्वभौमा महाव्रतम, ये जो जैन समाज के आचार्यों के मूल दिए हुए सिद्धांत हैं, ये सार्वभौम सिद्धांत है। सार्वभौम सिद्धांत किसे कहते हैं? जो जाति, देश, काल के बंधन में नहीं बंधता, जो सदैव एक रस रहता है। और इससे बड़ा प्रमाण आप ध्यान करेंगे, दो शब्द हैं। एक शब्द है अहिंसा और दूसरा शब्द है हिंसा, इसका विपरीत। अब इन दोनों में धर्म कौन सा है ये पता करना है तो दोनों ही को समाज में लागू कर दो। जो टिक जाए वो धर्म है, जो ना टिक सके वो अधर्म है। इससे सरल रास्ता हो सकता क्या? आज सारी दुनिया में एक आदेश जारी कर दो कि सब लोग हिंसा का रास्ता अपना करके जिएंगे, हिंसा को समाज में लागू कर दो, जो जिसको मिले मारो, काटो, खून बहाओ। आप सबसे मैं पूछना चाहता हूं, ये सिद्धांत चल पाएगा? अहिंसा, किसी भी निरपराधी प्राणी को मन वचन से कष्ट ना देना। जैसे मैं अपने लिए सुख चाहता हूं वही सुख दूसरों को देना, जो मैं अपने लिए चाहता हूं वही औरों को देना। जैसे मुझे जीने का अधिकार वो सबको अधिकार है, जी और जीने दो। ये सिद्धांत यदि समाज में लागू कर दें तो चलेगा कि नहीं चलेगा?
तो इनमें धर्म अहिंसा है या हिंसा है? तो यही तो संदेश हमारे आचार्यों ने दिया है। यदि ये सिद्धांत धरती पर लागू हो जाए भाई और बहनों, तो धरती पर सुख और शांति होगी। जो लोग आतंक का रास्ता अपना करके धर्म की बात की कल्पना करते हैं, वो धर्म हो सकता है? जो दूसरों की हत्या करना ही धर्म मानते हैं, वो धर्म कभी भी भारत के ऋषियों की परंपरा में, आचार्यों की परंपरा में स्वीकार नहीं किया गया। ये संदेश जो विश्व को सुख का धाम बना सकता है, सारे विश्व का कल्याण कर सकता है, और वो सिद्धांत है अहिंसा का सिद्धांत। सत्य, ये भी उसी प्रकार से मैं बता रहा हूं। दो शब्द हैं, एक है सत्य, एक है असत्य। दोनों को समाज में लागू कर दो, जो टिक जाए वो धर्म है, जो न टिक सके वो सीधा फार्मूला है। कल से असत्य को कहो सारी दुनिया झूठ पर चलेगी। जो जिसके साथ व्यवहार करे झूठ का व्यवहार करे, आधा घंटा भी दुनिया चल सकती है। आप तो उस सम-, समुदाय के लोग हैं जो बिजनेसमैन हैं, व्यापारी लोग हैं। आप तो एक एक सौदा वचन पे करते हो। लाखों करोड़ों का व्यापार एक दूसरे को अपनी वाणी के द्वारा वचन दे करके करते हो। और आज आपने सौदा कर दिया, दुनिया इधर से उधर होगी, लेकिन आपका वचन टिक करके उस सिद्धांत को चलाता है। वो कौन सा सिद्धांत है? वो सत्य सिद्धांत है। जो कहा वो किया। इसलिए हमारे धर्म का मूल सिद्धांत क्या है? यन मनसा मनुते तद वाचा वदति, यद वाचा वदति तत्कर्मणा करोति। जो मन में है वही वाणी में है, और जो वाणी में है वही कर्म में है। इसका नाम सत्य सिद्धांत है। अब सारी दुनिया झूठ का व्यवहार करे, दुनिया दस मिनट भी नहीं चल सकती। और सत्य वो मूल सार्वभौम सिद्धांत है जो आदि काल से और जब तक ये सृष्टि रहेगी सत्य से इधर उधर जाकर के दुनिया नहीं चल सकती। सत्य वो सिद्धांत है मेरे भाई और बहनों, झूठ का पहाड़ चाहे कितना भी बड़ा हो, लेकिन सत्य उसे कुरेदते कुरेदते धराशायी कर ही देता है। सत्य प्रकाश के समान है जो सदा उजाला देता है, जो अज्ञान अंधकार से दूर करता है। और ये मूल सिद्धांत जैन धर्म की हमारा परम उपदेश है। अस्तेय, चोरी ना करना, दो शब्द हैं, एक है अस्तेय और एक है स्तेय। अ शब्द हटा दो तो स्तेय हो गया। स्तेय का मतलब है जिसको जिसकी चीज मिले उसकी चोरी कर लो। और अस्तेय का मतलब यह है बिना पूछे किसी की वस्तु को ना छूना, लेना तो दूर है। यह हमारे मूल सिद्धांत थे। तो अब इनमें धर्म कौन है? चोरी करना धर्म है या ईमानदारी से जीना धर्म है? दोनों को समाज में लागू कर दो, और जो टिक जाए वो धर्म, और जो ना टिके, सीधा फार्मूला। इससे सरल क्या उपदेश हो सकता है? कल से कहो कि जिसकी जिसको चीज मिले उसकी चोरी करो तो दुनिया चलेगी क्या? और हर व्यक्ति ईमानदार हो, नहीं भाई मैं दूसरे की वस्तु चोरी तो क्या छूंगा भी नहीं, ये सिद्धांत चलेगा कि नहीं? ये टिकाऊ सिद्धांत है। अपरिग्रह, अपरिग्रह, परिग्रह का अर्थ है चारों तरफ से ग्रहण करना, और अपरिग्रह का अर्थ है अपनी वस्तु का भी त्याग करना। आप कल्पना करो, हमारे आचार्यों ने कितना बड़ा जीवन जीने का दर्शन दिया था। चोरी दूसरे की वस्तु की होती है और त्याग अपनी वस्तु का किया जाता है।
अपनी वस्तु का भी त्याग करना इसका नाम अपरिग्रह है। क्यों त्याग करना, किस लिए त्याग करना? इसलिए त्याग करना कि जिस दुनिया में मैं और आप आए हैं ये छोड़नी पड़ेगी, क्योंकि ये हमारी नहीं है। जब हम दुनिया में आए थे, हमारे आने से पहले ये थी, और हम चले जाएंगे तब भी ये रहेगी। यदि ये दुनिया की चीजें हमारी होती तो हम जब जन्म लेके आए साथ लेके आते और जाते समय साथ लेके, लेकिन दोनों में हम फेल हैं। ना तो हम लेके आए और ना हम लेके जाएंगे। यदि इस पर अधिकार करोगे तो चोर कहलाएंगे, क्योंकि हमारी है नहीं, और हम इस पे कब्जा करें तो दूसरे की वस्तु की चोरी होगी कि नहीं? और ध्यान करो भाई और बहनों, हमारे भारत दर्शन में कहा सुख और दुख की परिभाषा क्या है? सुख और दुख किसे कहते हैं? अनुकूल वेदनीयम सुखम, प्रतिकूल वेदनीयम दुखम। जिस चीज में हमारी अनुकूलता है उसका नाम सुख है, जिसमें प्रतिकूलता है उसका नाम दुख है। उदाहरण के लिए, हम अपने घर में रात को जब सोने का समय होता है तो सारे लोग, बड़ी बुढ़िया माँ क्या कहती, बेटा कुंडी लगाओ, दरवाजा बंद करो, कुंडी लगाओ। ध्यान करो मेरी बात की ओर। आपने रात को सोते हुए घर के दरवाजे पर अंदर से कुंडी लगाई, कोई दुख नहीं हुआ। और हमारे बगैर पूछे बाहर से कोई आके कुंडी बंद कर जाए तो क्या होगा? क्यों साहब, क्यों मेरी बहनों और माताओं, बाहर से कोई कुंडी लगा जाए हमारी बिना इच्छा के तो दुख होगा कि नहीं होगा? कौन खोलेगा, अब क्या बनेगा, पड़ोसियों को आवाज लगाओ छत पे चढ़ के, यही चलेगा कि नहीं? और हम रात को अपनी इच्छा से कुंडी लगाते तो कोई दुख नहीं होता। और मोटा उदाहरण, जैन समाज के लोग बहुत परोपकारी हैं, बहुत दानी हैं, दीन दुखियों की सेवा में आपका धन बहुत काम आता है, बड़े उदार हैं। आप में एक सज्जन बुजुर्ग हो गए, जैसा कार्यक्रम आपका धार्मिक ये चल रहा है, ऐसा ये कार्यक्रम भव्य आपका चल रहा था। आपके बुजुर्ग ने अपने बेटा बेटी बहू को कहा, बेटो वहां जैन संस्थान का कार्यक्रम चल रहा है, मैं वहां कुछ दान देना चाहता हूं। तो बेटा बेटी पुत्र वधू ने कहा, पिताजी जरूर दो। और बेटों ने बूढ़े पिता की जेब में पैसे डाल दिए और बूढ़े पिता की प्रसन्नता की कोई सीमा नहीं। आज मैं दान दूंगा, मुझे बहुत सुख मिलेगा। और ये सोचता हुआ वो बुजुर्ग एक बस में चढ़ा उस धार्मिक स्थल पर आयोजन में भाग लेने के लिए। बस में भीड़ बहुत थी, उस बस में जेब कतरा भी चढ़ लिया और बूढ़े पिता की जेब में जो पैसा दिया था ना बेटे बेटियों ने, पुत्र वधू ने, उस जेब कतरे ने वो पैसे बेचारे के निकाल लिए। उनको पता भी नहीं लगा। बस से उतर गया और वहां धार्मिक स्थल पर गया जहां आपकी तरह हजारों लोग बैठे थे, लोग दान दे रहे थे। बुजुर्ग ने भी हाथ जेब में डाला दान देने के लिए, वहां तो कुछ मिला ही नहीं, निकल गया। बहुत दुखी हुआ, बहुत परेशान हुआ, उसके दुख की कोई सीमा नहीं। लेकिन आपसे मैं पूछना चाहता हूं, ध्यान से सुनना, ये बुजुर्ग अपने हाथ से पैसे निकालकर दान देता तो भी जेब से पैसे निकल गए थे, और जेब कतरे ने निकाले तो भी पैसे निकल गए। बात तो एक ही है कि नहीं? जेब से पैसा तो दोनों ही स्थिति में जाना था, चाहे जेब कतरे ने निकाल लिए तो भी जेब से गए, और यहां आकर के देता तो भी जेब से निकाल के देता। लेकिन जेब कतरे ने बिना इच्छा के पैसे निकाले तो दुख का कारण हो गया, और स्वयं निकाल करके दान देता तो सुख का कारण हो गया। समझ में आई बात? तो अनुकूल वेदनीयम सुखम, प्रतिकूल वेदनीयम दुखम, त्यागे सुखम वियोगे च दुखम। भगवान महावीर स्वामी जी ने इस मूल सिद्धांत को, मानव दर्शन को मानव के मन की मनोदशा को समझ करके कि हम दुनिया में कैसे जिएं, इससे चिपक करके जिएं, लिपट करके जिएं, या इसको अपना ना मान करके किसी अन्य की चीज मान करके जिएं। इसलिए वेदों में, उपनिषदों में, सृष्टि के आदि में जो ज्ञान था उसमें लिखा है, ईशावास्यमिदं सर्वम यत्किंच जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजीथा मा गृध कस्य स्विधनम। ओ लोगो, ये जो दुनिया दिखाई देती ना, ये हमारी नहीं, इसका निर्माता कोई और है। परमात्मा की ये व्यवस्था है, हमें केवल भोगने के लिए दी है, इसलिए भोगो, लेकिन तेन त्यक्तेन भुंजीथा, त्याग पूर्वक भोगो, अपना ना मान करके भोगो। अब ये माइक जो है ना, ये माइक आपने मेरे को दे दिया बोलने के लिए, और अब मैं जाऊंगा तो मैं यूं कहूं कि मैं इसमें बोला हूं, मुझे दिया, मैं साथ लेके जाऊंगा, तो मेरे को कहेंगे ये राज्यपाल जी बुलाया था, निरा चोर जी बुलाया था। क्यों साहब? अब ये दिया है, इसका भोग मैं कर रहा हूं, प्रयोग कर रहा हूं, लेकिन जाऊंगा तो यहीं छोड़ जाऊं। इसका नाम है त्याग पूर्वक भोग करना, इसका नाम है अपरिग्रह। ये है जीवन जीने का दर्शन। आज इस समस्त धरती पर भगवान महावीर स्वामी तीर्थंकरों के वो उपदेश और वैसा हम जीवन जिए तो क्या जीवन में दुख हो सकता है? आदमी दुख कब होता है? जब किसी वस्तु से राग कर लेता है, प्रीति बना लेता है, उसमें लिप्त हो जाता है, और जब वो छूटता है तो वहां दुख होता है। इसलिए कहा त्यागे सुखम वियोगे च दुखम। त्याग में सुख है और जबरदस्ती छुड़ा जाए तो इसका नाम दुख है। ये मूल सिद्धांत और ये दर्शन जैन आचार्यों ने हजारों बरस पहले पहाड़ों की कंदराओं में बैठ करके, जंगलों के झोंपड़ों में बैठ करके, महान चिंतन के बाद ये दर्शन दिया जो सार्वभौमिक दर्शन है। जब तक ये सृष्टि रहेगी तब तक ये मूल सिद्धांत मनुष्य का मार्ग प्रशस्त करते रहेंगे। ये लोगों को जीवन दर्शन और जीवन जीने का तरीका बराबर बताते रहेंगे। भाई और बहनों, हमारे सब जैन आचार्यों ने सदैव तपस्या का जीवन जिया।
अपने जीवन को आदर्श के रूप में मानवता के सामने प्रस्तुत किया और उनका नैतिकता और जीवन जीने का दर्शन जो सदैव सुख का कारण बनता है और उसमें प्राणी मात्र के प्रति दया का भाव, इससे बड़ा मानव जीवन का दूसरा उपदेश हो नहीं सकता। आज दुनिया में जितने युद्ध हैं, जितने बम बारूद बरस रहे हैं, जो बारूद के ढेर पर दुनिया पड़ी है, ये इस दर्शन के न होने का परिणाम ही तो है। यदि प्राणी मात्र में करुणा है, दया है, सहिष्णुता है, अहिंसा का भाव है और सबको जो अपने में देखते हैं, तो फिर वो बम बारूद किसके लिए बनाएंगे? हमारा ऋषियों का दर्शन कितना ऊंचा दर्शन था। वहां लिखा है वेदों में, यस्तु सर्वाणि भूतानि आत्मेव अनुपश्यति सर्वभूतेषु चात्मानं ततो न विचिकित्सति। अर्थात कितना बड़ा दर्शन। वेद में लिखा कि धरती पर परमात्मा को प्राप्त करना चाहते हो तो परमात्मा केवल घंटी बजाने से नहीं मिलने वाला, केवल आरती उतारने से नहीं मिलता, अपितु उन गुणों को जीवन में धारण करने से मिलता है। कौन से गुण? कि तुम अपनी आत्मा को दूसरे की आत्मा में देखना सीखो और दूसरे की आत्मा को अपनी आत्मा में देखना सीखो। जो आप अपने लिए चाहते हो वही दूसरों के लिए पैदा करो। इसका नाम हमारे यहां धर्म कहा है। धारणा धर्म इत्याहु। धर्म क्या है? मैं ये चाहता हूं कि मेरी वस्तु की कोई चोरी ना करे, तो मैं दूसरे की वस्तु की चोरी क्यों करूं? मैं चाहता हूं मेरे साथ कोई असत्य का व्यवहार ना करे, तो मैं दूसरे के साथ झूठ का व्यवहार क्यों करूं? मैं चाहता हूं मेरे को कोई हिंसा ना करे, दुख ना दे, तो मैं दूसरे की हिंसा क्यों करूं, दूसरे को दुख क्यों दूं? मैं ये चाहता हूं मेरी बहन बेटी को कोई गंदी नजर से ना देखे, तो मैं दूसरे की बहन बेटी को गंदी नजर से क्यों देखूं? इसका नाम धर्म है। यह था भारतीय दर्शन और यही हमारे जैन आचार्यों ने अपने उपदेशामृत से सदैव दिया, जो सार्वभौम धर्म है, जो सबका कल्याण करने वाला है। तो आज मैं उस घटना को भी स्मरण करता हूं। ये भी घटना इसी गुजरात की धरती पाटन की, जिसमें राजा दुर्लभ राज के समय आचार्य जिनेश्वर सूरी जी महाराज हजार वर्ष पहले जिन्होंने इन्हीं दर्शन के माध्यम से, इन्हीं विचारों के माध्यम से जो चर्चा मैं कर रहा था, शास्त्रार्थ में उन्होंने अपने प्रतिद्वंद्वी को पराजित किया और इन शाश्वत सिद्धांतों की स्थापना के लिए उनको विजयश्री प्राप्त हुई। हजार वर्ष पहले वही सिद्धांत उस समय भी प्रासंगिक थे और आज भी प्रासंगिक हैं। तभी हम हजार साल के बाद आज के इस खरतरगच्छ कार्यक्रम को आयोजित कर रहे हैं। इस शुभ अवसर पर आप सबको मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं, बहुत बहुत साधुवाद देता हूं और इन संतों को नमन और प्रणाम करता हूं कि ये उन सार्वकालिक सार्वभौमिक मूल सिद्धांतों को लेकर समस्त विश्व में शांति का संदेश देने के लिए, समस्त विश्व को सुख का धाम बनाने के लिए नग्न पैर तपस्या करते हुए, किसी भी प्राणी को दुख ना देते हुए अपने जीवन को सबके कल्याण के लिए आहूत करते हैं। ये सबसे महान दर्शन है। यही आज के समय की सबसे बड़ी आवश्यकता है। भाई और बहनों, भारत एक ऐसा देश है जिसने सारे विश्व में अपने धर्म गुरु तो भेजे लोगों की आत्मा और मन को जीतने के लिए, लेकिन हमने कभी कोई आक्रांता नहीं भेजा लोगों का खून बहाने के लिए। हमने सारी दुनिया में शांति का संदेश दिया, सब जगह हमने कल्याण का रास्ता बताया। एक घटना मुझे अभी बोलते बोलते याद आ गई, वो सुनाकर अपनी बात को समाप्त करता हूं। ईसा से 630 ईस्वी पूर्व चीन का एक यात्री भारत में आया था जिसका नाम था हुएनसांग। आपने इतिहास में उसका नाम पढ़ा होगा कि नहीं? वो इस गुजरात में भी आया था, वडनगर में। वहां उस समय बौद्धों के बहुत मठ होते थे। उस समय ही घटना है। हमारा दर्शन क्या था भारतीय, इस घटना से पता लगेगा। जब चीन का यात्री हुएनसांग भारत में आया तो उस समय राजा हर्षवर्धन इस देश में राज्य करते थे। 12 वर्ष तक वो भारत में रहा और उसने पूरे भारत देश का भ्रमण किया हुएनसांग ने। और वो अपने संस्मरणों में लिखता है, मैं इतिहास का विद्यार्थी रहा हूं, उसमें मैंने इस घटना को पढ़ा था।
अपने संस्मरण में वो क्या लिखता है कि मैंने दुनिया में भारत जैसा देश नहीं देखा। और वो कहता है कि यहाँ चौड़े चौड़े राजमार्ग हैं, सड़कें हैं, इनके दोनों तरफ इतने फलदार वृक्ष लगे हैं, कोई यात्री यात्रा के लिए घर से निकलता है तो रास्ते के लिए उसे पाथे, रास्ते का भोजन साथ लेकर चलने की जरूरत नहीं है। वो चलता जाए और पके हुए फल जो पेड़ों के नीचे गिरे खाता जाए और यात्रा तय करता जाए। यहाँ की शस्य श्यामला धरती, सोना पैदा होता खेतों में, इतनी उपजाऊ यहाँ की भूमि है। यहाँ सुंदर निर्मल नदियाँ हैं, यहाँ धन धान्य से परिपूर्ण देश है। अगली बात ध्यान करना, वो लिखते हैं, मैंने इस देश में कोई शराब की दुकान नहीं देखी, मैंने कोई मांसाहारी जीव हत्या करने वाला नहीं देखा। और वो लिखता है कि यहाँ के बीहड़ जंगलों से जब मैं गुजरता था, मैंने कई स्थानों पर इस देश की अकेली युवती को सोने चांदी हीरे जवाहरात के आभूषणों से लदे देखा, लेकिन उस युवती की ओर कोई कुदृष्टि से देखने वाला नहीं मिला। इतने ऊंचे चरित्र के लोग मैंने इस देश में देखे। पूरे भारत का भ्रमण करने के बाद वो इस देश से इतना प्रभावित हुआ, इतना प्रभावित हुआ कि उसने राजा हर्षवर्धन को कहा कि मैं यहाँ के बहुमूल्य ग्रंथों को, जिनको पढ़ करके, जान करके इस देश की युवा पीढ़ी इतने ऊंचे कैरेक्टर और जीवन की है, मैं ऐसा ही अपना देश बनाना चाहता हूं। मैं यहां के बहुमूल्य ग्रंथ ले जाना चाहता हूं जिनमें भारत का दर्शन है, भारत का अध्यात्म है, भारत के ऋषियों और आचार्यों का चिंतन है, ताकि वो ग्रंथ मैं अपने देश के युवाओं को पढ़ाऊं और उनको भी भारत के लोगों जैसे जीवन का आदमी बनाऊं। तो उसने राजा हर्षवर्धन को कहा कि पूरे देश में घूमते हुए मैंने कुछ ग्रंथों को इकट्ठा किया है। अब 12 वर्ष मेरे को भारत में हो गए, अब मैं वापस चीन जाना चाहता हूं, तो मैं चाहूंगा कि मेरे इन ग्रंथों की पैकिंग करा दी जाए।
तो राजा हर्षवर्धन ने जितने ग्रंथ बहुमूल्य ह्वेनसांग ने इकट्ठे किए उनकी पैकिंग करवा दी और बंगाल की खाड़ी के समुद्री जहाज के मार्ग से आदर सहित ह्वेनसांग को विदा कर दिया। समुद्र में बैठ गया, समुद्री जहाज चल पड़ा और जब समुद्री जहाज ठीक समुद्र के बीच में पहुंचा तो अचानक समुद्र में भयंकर तूफान आ गया। तूफान इतना तेज था कि जहाज के कप्तान ने कहा, जिन यात्रियों के पास में जरूरत से ज्यादा वजन है वो उसे समुद्र में फेंक दो, नहीं तो यात्रियों की जान को खतरा हो सकता है। भाई और बहनों, ह्वेनसांग के पास सैकड़ों पुस्तकें थी, मनों उनका वजन था। उधर जहाज के कप्तान की सूचना मिली तो ह्वेनसांग ने सोचा, जान बची सो लाखों पाए, ये जिंदगी रहेगी तो ये किताबें तो फिर इकट्ठी की जा सकती हैं, जीवन को बचाना चाहिए। यह सोच करके जहाज के बोझ को हल्का करने के लिए ह्वेनसांग इन मनोवजन की पुस्तकों को समुद्र में फेंकने के लिए अपनी सीट से खड़ा हो गया। इनके बराबर वाली सीट पर इन जैसे संत बैठे थे, भारत के संत बैठे थे। एक का नाम त्यागराज था, एक का नाम ज्ञान गुप्त था। उन संतों ने देखा अब ह्वेनसांग जहाज के बोझ को हल्का करने के लिए इन पुस्तकों को समुद्र में फेंकेगा, लेकिन उन दोनों संतों ने ह्वेनसांग का एक ने दायां हाथ पकड़ लिया, एक ने बायां हाथ पकड़ लिया और कहा, ह्वेनसांग तुम अपने वतन से हजारों मील दूर बारह वर्ष तक भारत में रहे हो और बारह वर्ष की लंबी यात्राओं में तुमने भारत के इन बहुमूल्य ग्रंथों का संग्रह किया है। हम बहुत अच्छी तरह जानते हैं इन ग्रंथों को तू क्यों अपने देश में ले जा रहा है। ये चीन के हजारों युवाओं के जीवन के परिवर्तन का कारण बनेंगे। बेहतर होगा कि इन पुस्तकों को समुद्र में फेंक करके जहाज के बोझ को हल्का किया जाए। हम दोनों बाप संत बूढ़े हो चुके हैं, अब इन शरीरों की दुनिया को कोई जरूरत नहीं है।
हम मानवता के कल्याण के लिए, तुम्हारे युवा पीढ़ी और तुम्हारे देश के कल्याण के लिए इन पुस्तकों की बजाय अपने आप को समुद्र में विलीन कर देते हैं, ताकि जहाज के बोझ को हल्का पुस्तकें फेंक करके ना करना पड़े। भाई और बहनों, इतिहास इस बात का साक्षी है कि हुएन सांग ने कहा तुम ऐसा नहीं कर सकते, लेकिन जब तक ये शब्द बोले तब तक तो त्यागराज और ज्ञान गुप्त के दोनों संत समुद्र में कूद चुके थे और अपनी लहरों में विलीन कर चुके थे। हुएन सांग अपने संस्मरण में लिखता है, दांतों तले उंगली दबाकर, भारत भूमि तू कितनी महान है, तूने कैसे नररत्नों को पैदा किया है, कैसे साधु संतों को पैदा किया है, जो अपने लिए नहीं औरों के लिए जीते हैं, अपने में अपनापन नहीं औरों में अपनापन देखते हैं, और जीवन में जीवन से बड़ा त्याग कुछ नहीं होता, उसका भी बलिदान कर देते हैं। भारत भूमि, मैं तुम्हें सलाम करता हूं, मैं तुम्हें नमन करता हूं, तुमने ऐसे नररत्नों को पैदा किया। मेरे भाई और बहनों, ये दर्शन भारत का दर्शन, अध्यात्मवाद का दर्शन, मानवता का दर्शन, सहिष्णुता, दया और करुणा का दर्शन, अहिंसा, सत्य और अपरिग्रह का दर्शन, यही चिंतन हमारे इन आचार्यों का चिंतन था। आओ इस चिंतन को हम अबाध गति से बढ़ने का मार्ग प्रशस्त करते जाएं। ये जितना धरती पर फैलेगा उतना धरती पर सुख, शांति और आनंद का वातावरण होगा। इससे विपरीत हिंसा जीवन का रास्ता नहीं है, झूठ जीवन का रास्ता नहीं है, चोरी जीवन का मार्ग नहीं है। चोरी की जगह ईमानदारी जीवन है, हिंसा की जगह अहिंसा जीवन है। चोरी नहीं अपितु हर व्यक्ति की वस्तु को छूना तक नहीं, ये हमारा दर्शन है। दुनिया को पकड़ना नहीं, छोड़ने के लिए तैयार रहना है, क्योंकि यह हमारी नहीं किसी दूसरे की है। ये चिंतन होगा तो फिर आदमी डिप्रेशन में नहीं आएगा, तनाव में नहीं आएगा, डॉक्टर पर दवाई लेने की जरूरत नहीं मिलेगी। वो त्याग के साथ तुभ्यम वस्तु गोविंदम तुभ्यमेव समर्पे कहता हुआ अंतिम विदाई लेकर जीवन की सफलता के साथ जाएगा। आज मुझे आप सब ने यहाँ आमंत्रित किया, आप जैसे भले धर्मात्मा लोगों के दर्शन हुए, और एक अच्छे दर्शन को जीने का, नैतिकता का आप पाठ पढ़ रहे हैं। मुझे भी आपके बीच में आकर सौभाग्य मिला। मैं साधु संतों को नमन करते हुए आप सबका, आयोजक मंडल का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और खरतरगच्छ सहस्राब्दी सम्मेलन की सफलता की बहुत बहुत कामना करता हूं। धन्यवाद।